पाल गंगाधर तिलक ने जनम लिया आज बड़ी संख्या में हो रहे पलायन का गवा है महराश्च्र में अरब सागर के तट पर बसे रत्मागिरी ने साल 2000 से 1000 लोगों का पलायन देखा है वही खेती किसानी से जुड़ी समस्याओं से घिरा निराशा भरा जीवन जिसकी कोई सुद लेने वाला नहीं है जिसके कारण रोजी रोटी की तलाश में आसपास के बड़े शहरों में जाना ही उनके लिए विकल्प बच्चता है साल 2001 में हुई जनकरणा में जिले की जन संख्या 16,96,777 दर्श की गई थी जो 2011 में खटकर 16,15,079 हो गई रत्नागिरी में रहने वाले लगभग एक लाख लोगों ने उन दस साल में रत्नागिरी जिला छोड़ दिया ग्रामीर अबादी में से ज्यादा तर लोग मच्छी पकड़ने और खेती का काम छोड़ने पर मजबूर है सडक से संसद के इस एपिसोड में हमारी टीम ने किसानों और मच्छवारों की परिशानियों को जानने की कोशिश की पर उससे पहले एक नजर डालते हैं रत्नागिरी के सियासी समीकरण पर महराश्व के 48 निर्वाचन क्षेत्रों में से एक रत्नागिरी सिंधु दुर्ग संसदिय क्षेत्र 2008 में अस्तव में आया यहाँ पहली बार 2009 में चुनाव हुए और कॉंग्रेस के निलेश राने संसद चुने गए 2014 के चुनाव के बाद इसके वर्त्मान संसद शिवसेना के विनायक राउत है निलेश राने 2019 में फिर से चुनाव लड़ेंगे लेकिन इस बार कॉंग्रेस से नहीं बलकि महराश्व स्वाभिमान पक्ष से जो 2017 में उनके पिता नरायन राने ने बनाई थी ख्षेत में भाजपा और शिवसेना की मस्बूत पकर होने के बावजूद 2014 में आपने वोट तो दिया होगा मोदी जी को ही दिया होगा BJB को अभी देखो राब इंडिया में सबसे अच्छा प्रदरमती बनने लाइक जो है वो मोदी जी जाए निलेश राने के लिए युबाओं में काफी उत्सा है पर क्या ये उत्साह राने की जीत तै कर पाएगा ये देखना भी बाकी है रत्नागिरी के बारे में एक विल्चस बात ये है कि 2014 के लोगसभा चुनाव में यहां महला मद्दाताओं की संख्या पुरुष मद्दाताओं से ज्यादा थी रत्नागिरी देश के सबसे अच्छे लैंगिक अनुपात वाले जिलों की सूची में पांचवे स्थान पर आता है यहां एक हजार पुरुषों पर एक हजार एक सो बाइस महिलाओं का अनुपात है इस मेरा रंग रेवाभू गाट गाट यहां गटा जादू इस मेरा रंग रेवाभू कि अध्योंन विखकर श्रीघ के प्रॉटम इनुटाली AG उन्ट पस्ट फ्रीश'S कि कि अवेम सिर्ट रिवट कि अस alan tarव πα्रेंस एफ इphone वर इंट सक्सकेदि में चैन मेंटों कि plentyंषे शुर्थिपांब निंट। औरॉट। पम धोर